Investment in securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing. नमस्कार दोस्तों, मैं UmeshSharma chart analysis channel पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज की वीडियो में हम बात करेंगे मंडे एनालिसिस की, बताएंगे कि मंडे को बाजार कहां तक जा सकता है और नेक्स्ट वीक में क्या आपको बड़ी तेजी दिखाई देगी या फिर दोस्तों एक गिरावट का दौर है आगे भी जारी रहेगा। कौन से कौन से लेवल है जिनका आपको ध्यान रखना है, किस पॉइंट पे आप बाजार में बाइंग कर सकते हैं और बाजार में अगर आपको बाइंग करनी है तो कौन से कौन से पैटर्न्स आपको अपने चार्ट पे लगाने हैं, वो दोस्तों आज की वीडियो में हम बहुत ही ज़्यादा बारीकी से आपको समझाना चाहेंगे। तो आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, शुरू से लेकर आखिर तक जरूर दिखेगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब बात करते हैं nifty की, तो nifty में आज 300 पॉइंट की गिरावट देखने को मिली है। आज खुलाई बाजार गैप डाउन और उसके बाद बाजार में गिरावट जो थी, यानी कि गैप डाउन के बाद बाजार सीधा सीधा नीचे ही चलता चला गया। अब ये सीधा सीधा नीचे चलता चला गया और इतना एक्सपेक्टेड नहीं था कि 300 पॉइंट गिरेगा, 300 पॉइंट गिरा। अब इस 300 पॉइंट गिरने के बाद क्या ये आगे 300 पॉइंट और गिरेगा या फिर ये पूरे 300 पॉइंट आपको नेक्स्ट वीक में पूरी रिकवरी दे देगा, इसके बारे में चर्चा करते हैं। तो इसके लिए हम nifty के चार्ट पे जाएंगे और इसका आवरली चार्ट आपको दिखाना चाहेंगे। अब यहाँ से आवरली चार्ट अगर आप देखते हैं तो ऑलरेडी आपको कल की वीडियो में भी और कल के दिन भी हमने पब्लिक टेलीग्राम चैनल पर एक मैसेज किया था जिसमें हमने आपको बताया था कि जो nifty है 25,200 के ऊपर सस्टेन नहीं करेगा, क्योंकि 25,200 300 में ओपन इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा था। इस टॉपिक के ऊपर कल हमने एक बहुत ही ज़्यादा डिटेल में वीडियो बनाई हुई थी और अगर आप देखेंगे तो उसके इंपैक्ट की वजह से आज बाजार में गिरावट भी रही। अब यहाँ से अगर हम देखें तो nifty का चार्ट मैं थोड़ा सा जूम करूंगा और nifty के चार्ट को मैं जूम करके ही आपको बताना चाहूँगा, सिखाना चाहूँगा, बहुत ही डिटेल में सिखाऊंगा, आप बिल्कुल ध्यान से सीखेगा। हम एक एक टॉपिक पे बहुत ही बारीकी से चर्चा करेंगे जिससे आपके जो ट्रेड है वो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन हो सके। अब देखेंगे तो दोस्तों हम सबसे पहले बात करेंगे कैंडलस्टिक की। अब आपको पता है दोस्तों, जब भी मैं बाजार में काम करता हूं तो मेरे मैक्सिमम जो ट्रेड्स होते हैं वो कैंडलस्टिक पे होते हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि कैंडलस्टिक इतनी ईजिली धोखा नहीं देते हैं। Candlestick pattern पे अगर आप काम करते हैं तो आप कहीं ना कहीं प्राइस एक्शन पे काम करते हैं, प्राइस की साइकोलॉजी के साथ जुड़ के काम करते हैं, तो उसमें आपको रिटर्न्स काफ़ी मिलते हैं। इसके एग्जाम्पल्स मैं आपको थोड़ी देर में स्टॉक्स में भी दिखाना चाहूँगा। अब हमने nifty का वर्ली चार्ट लिया है और nifty के वर्ली चार्ट पे एक पैटर्न हमें देखने को मिला है जिसको बोलते हैं हैमर। हैमर एक Candlestick pattern है जो कि डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में कन्वर्ट करता है। हैमर एक Candlestick pattern है जो कि डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में कन्वर्ट करता है और नेक्स्ट कैंडल जो हमें देखने को मिली है हैमर के बाद वो एक बुलिश कैंडल है और इसका जो हाई है वो 24,878 का मैं लिखा लिख देता हूँ, 24,878 का यहाँ पे हाई हमें nifty का दिखाई दे रहा है। अब यहाँ से अगर आप देखें तो 24,878 के ऊपर अगर बाजार जाता है, यानी कि मंडे को बाजार थोड़ा बुलिश खुलता है या बीरिश खुलता है, बट अगली कैंडल जो है वो अगर आपको बुलिश देखने को मिलती है तो it means कि यहाँ से एक बाइंग अपॉर्चुनिटी आपके लिए nifty में बनती है।
दोस्तों फिर से आपको मैं याद दिलाना चाहूँगा कि जब भी आप बाय करते हैं तो आपको Stop Loss भी मेंटेन करना पड़ता है और Stop Loss जो है यहाँ पे nifty का जो है वो है 24,801 का। अब आप में से काफ़ी लोग पूछेंगे कि आपने 24,801 का Stop Loss क्यों लिया है। उसका रीज़न ये है क्योंकि ये जो हैमर वाली कैंडल बनी है, ये जो कैंडल है इसका जो लो है वो दोस्तों 24,801 का है। तो अगर आप 24,878 के ऊपर बाइंग करते हैं और Stop Loss 24,801 का लगाते हैं तो वहां से आपको एटलीस्ट 80 पॉइंट्स की तेजी यहाँ पे दिखाई दे सकती है और उसके उसका जो फर्स्ट टारगेट अगर आप लेंगे तो ऑलमोस्ट आप 24,960 के आसपास का फर्स्ट टारगेट ले सकते हैं। टारगेट वन जो होगा आपका वो होगा 24,960 के आसपास का। बट ध्यान रखिएगा दोस्तों, कहीं ऐसा ना हो कि बाजार खुले ही पचास सौ पॉइंट ऊपर, तो फिर आपको कहीं ना कहीं अपनी ये स्ट्रेटेजी को अवॉइड करना पड़ेगा। रीज़न उसका क्या है कि आपको खरीदना 24,880 के ऊपर ही है, आपको 910, 920, 930 पे नहीं खरीदना, क्योंकि उसकी वजह से आपका एसएल बड़ा हो जाएगा और टारगेट बहुत ज़्यादा छोटा हो जाएगा। इस टॉपिक पे अगर आप चाहते हैं तो मैं वीडियो भी बना सकता हूँ कि रिस्क मैनेजमेंट पर किस तरीके से काम किया जा सकता है। खैर वो एक बात की बात है। तो एक हैमर Candlestick pattern की वजह से आपको मैंने एक लेवल दे दिया है। इस लेवल को अगर आप यूज़ करते हैं तो आने वाले ट्रेडिंग सेशन आपके लिए बेहतरीन हो सकते हैं। अब यहाँ से दोस्तों हम जाते हैं banknifty के चार्ट पे और banknifty के एनालिसिस करते हैं। तो banknifty पे जाते हैं हम और banknifty में 900 पॉइंट की गिरावट हमें आज देखने को मिली है। अब banknifty में 900 पॉइंट की गिरावट देखने को मिली है तो banknifty के चार्ट को थोड़ा सा समझेंगे। हुआ क्या था दोस्तों, आज अगर आप देखेंगे तो गैप डाउन ओपनिंग हुई थी। गैप डाउन ओपनिंग के बाद बाजार नीचे गया, फिर थोड़ी सी रिकवरी आई और उसके बाद बाजार नीचे नीचे चलता गया। ऑलमोस्ट 900 पॉइंट की गिरावट हमें आज देखने को मिली है। और अगर हम banknifty की चर्चा करें तो banknifty जो है उसको हम थोड़ा सा समझेंगे और चार्ट को थोड़ा सा मिनिमाइज करेंगे। तो मिनिमाइज करने पे हमें एक ही चीज़ समझ में आ रही है कि भाई लास्ट जो कैंडल है, लास्ट जो पैटर्न देखने को मिला है, ये एक बुलिश हरामी Candlestick pattern है। बुलिश हरामी कैंडलस्टिक एक ऐसा Candlestick pattern है जो पूरे डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में कन्वर्ट करता है। मेरा कहने का मतलब दोस्तों ये नहीं है कि मैं आपको बोलूँ कि आप सिर्फ और सिर्फ बाय करो, बाजार गिर रहा तो बाय करो, ऐसा नहीं है। मैं दोनों लेवल आपको देना चाहूँगा। अब देखो होता क्या है कि अगर यहाँ पे हमने अवर्ली चार्ट लिया है किसका, banknifty का। अगर मान लो अगली कैंडल इसमें बुलिश कैंडल देखने को मिलती है और नेक्स्ट कैंडल उसका हाई ब्रेक करती है तो यहाँ से एक बाय अपॉर्चुनिटी मिलेगी और बीरिश कैंडल का लो का एसएल लगा के आप सीधा सीधा यहाँ से बाइंग पोजीशन बना के चल सकते हैं। वहां से आपको मैं आपको बता देना चाहूँगा, वहां से आपको 600-700 पॉइंट की तेजी भी banknifty में दिखाई दे सकती है। दोस्तों बुलिश हरामी ऐसा Candlestick pattern है जो पूरे डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में पूरा कन्वर्ट करता है। तो उसके लिए आपको एक बुलिश कैंडल का और वेट करना है और नेक्स्ट कैंडल उसका हाई ब्रेक करेगी तो वहां से बाय कर सकते हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि यार मैं मुझे कैसे पता चलेगा कि अगली कैंडल बुलिश बनेगी या कैसे मैं ट्रेड ले सकता हूँ, मैं आ, कैसे अलर्ट रह सकता हूँ इतना। तो दोस्तों हमारा एक पब्लिक टेलीग्राम चैनल है Chart Analysis के नाम से, इसको आप फटाफट से ज्वाइन कर सकते हैं। Chart Analysis चैनल पे होता क्या है कि जब भी किसी चार्ट पे कोई पैटर्न बनता है उसकी फोटो क्लिक करके हम यहाँ भेज देते हैं, जिससे आपको ट्रेड लेने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होती है। तो जैसे आज हमने सिप्ला का मैसेज भेजा था, इससे पहले भी हमने banknifty का मैसेज भेजा था, ऑप्शन चेन का डेटा हम यहाँ पे भेजते रहते हैं, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है। तो पब्लिक टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन पे या फिर पिन कमेंट पे आपको मिल जाएगा, फटाफट से उसको ज्वाइन कर सकते हैं।
अब यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे banknifty की बात करी है और इसके साथ साथ मैं आपको कुछ लेवल्स देना चाहूँगा banknifty के कि अगर banknifty का जो लो है, जो कि आज का लो है fifty four, fifty thousand four forty seven का, मैं लिख देता हूँ, इसका लो है 50,447 का। दोस्तों ये एक सपोर्ट है, ये एक सपोर्ट लेवल है और अगर ये सपोर्ट ब्रेक होता है अगले दिन, अगर मान लो बाजार में बीरिश कैंडल खुलती है और 50,447 का लो ब्रेक करती है तो फिर एक आपको डाउनफॉल आगे भी दिखाई दे सकता है। तो लेवल आप लिख सकते हैं दोस्तों 50,447, 450 मान के चलिए। अगर ये लेवल ब्रेक होता है, यहाँ से 200 पॉइंट की गिरावट और मिलती है आपको, 200 पॉइंट नीचे और गैप डाउन होता है, तो फिर दोस्तों ये जो गिरावट है आगे भी जारी रह सकती है। तो इन दोनों लेवल्स को आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं दोस्तों आज की कि आज आ, हमारे किस तरीके के ट्रेड्स हुए थे और आज की एनालिसिस क्या थी, इसके बारे में थोड़ा चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों मैं लूँगा यहाँ पे सिप्ला। और आज बेसिकली मैं क्या प्लान कर रहा था, मैं काम करने में ये देख रहा था कि यार बाजार में तो गिरावट आई है, बट ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स हैं जो गिरावट के साथ भी आपको मुनाफा दे सकते हैं। तो आज हमने काम किया था किसी में, हमने सिप्ला में काम किया था और सिप्ला में हमने ट्रेड करवाया था, बाय का ट्रेड कराया था। सिर्फ हमारा 40 पैसे से हमारा टारगेट रह गया था। बट आज मेरी तबीयत ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ख़राब थी, अभी भी तबीयत ख़राब है, कल भी थी, तो मैं बुक प्रॉफिट नहीं करवा पाया, तो जिसकी वजह से फिर वो कॉस्ट टू कॉस्ट हमने निकलवा दिया था। किसी का एसएल कटा हुआ, कोई कॉस्ट टू कॉस्ट निकला होगा, बट ज़्यादातर लोगों के मैसेज आए हैं कि भाई हम प्रॉफिट्स में निकल गए थे, क्योंकि 40 पैसे का हमारा जो था टारगेट रह गया था। ऐसी दोस्तों हमने आज एच डी एफ सी को बाय कराया था, एच डी एफ सी को बाय कराया था, इसमें भी आ, हमारा जो टारगेट था वो भी एक डेढ़ रुपये से रह गया था। इसके साथ साथ हमने लास्ट में हमने कोल इंडिया बाय कराया था, कोल इंडिया भी हमने बाय कराया था, इसलिए 30 मिनट के चार्ट पे हमें यहाँ पे बुलिश एंगल्फिंग पैटर्न मिला था। अब यहाँ पे ना कुछ चीज़ें हैं दोस्तों, मैं समझाना चाहूँगा बेसिकली है क्या। देखिए क्या होता है, बाजार में डायरेक्शन कोई भी हो, चाहे तेजी की हो चाहे गिरावट की हो, आपको 15 मिनट का चार्ट लगा के आपको स्टॉक्स सेलेक्ट करने पड़ेंगे, क्योंकि होता क्या है कि स्मॉलर टाइम फ्रेम में कुछ ऐसे स्टॉक होते हैं कि बाजार गिर रहा है तो उसमें जो रिवर्सल होता है पहले आ जाता है। अब देखो क्या होता है कि बाजार गिरा है, बाजार गिरा 300 पॉइंट गिर गया nifty, 1000 पॉइंट banknifty गिर गया, बट होता क्या है कि बाजार एक जगह पे अपना बॉटम लगा के रिवर्स करता है। कुछ ऐसे ऐसे स्टॉक होते हैं जो बॉटम लगा के वहां से रिवर्सल आता है, तो वहां पे आप 15 मिनट का चार्ट यूज करेंगे तो, तो वो रिवर्सल को पहले पकड़ सकते हैं। जैसे हमने ना एक मैसेज करा था यहाँ पे इसका कोल इंडिया का, हमने इसे बाय कराया था 486 के आसपास, और 486 के आसपास बाय कराया था, 490 के ऊपर चला गया था, हमारा टारगेट 493 का था। अब ये क्लोज हुआ 489 के आसपास, बट हमने क्या करा है कि मंडे के लिए कोई पोजीशन रखी नहीं है, पता नहीं भाई मंडे को गैप डाउन खुल जाए, तो हमने सारी पोजीशन एग्जिट करा दी। तो हमारे जो टारगेट्स थे, यानी कि बॉटम पे हमने पकड़ा, टारगेट से बाजार थोड़ा सा रह गया था, हालांकि मैं बुक करा देता हूँ, बट वही है कि तबीयत खराब थी थोड़ी सी, थोड़ा रेस्ट कर रहा था आज मैं, तो बाजार को इतना ज़्यादा देख नहीं पाया, तो फिर हमने कॉस्ट टू कॉस्ट सारी पोजीशन एग्जिट करा दी। बट मेरे हिसाब से दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जैसे यहाँ पे मैं बोलना चाहूँगा कोल इंडिया, कोल इंडिया में मुझे लग रहा है कि ये 493 तक जा सकता है, क्योंकि यहाँ पे बुलिश हरामी पैटर्न दिखाई दे रहा है और ये बॉटम पे बना हुआ पैटर्न है। दोस्तों ध्यान रखिएगा कि गिरावट जो बड़ी आई है तो 15-15 मिनट के चार्ट में ना जो पैटर्न्स बनते हैं उसके बाद जो रिवर्सल आते हैं दोस्तों, कई बार बहुत बड़े रिवर्सल भी होते हैं।
अब यहाँ पे दोस्तों आईटीसी का चार्ट देखते हैं। आईटीसी मैं यहाँ पे आपके सामने लगा देता हूँ। होता क्या है कि गिरावट जब होती है बाजार में तो गिरावट में कई ऐसे स्टॉक होते हैं जो चल पड़ते हैं, तो आईटीसी उसमें एक एक था। अब जैसे कि मैंने आपको ना एक एग्जांपल दिया था, banknifty में बना हुआ है बुलिश हरामी पैटर्न और उसके बाद बाजार में तेजी आ सकती है, मैंने बोला। अब जैसे अगर आप आईटीसी में देखेंगे तो 15 मिनट के चार्ट पे यहाँ पे एक पैटर्न फॉर्म हुआ है। अब इस पैटर्न का नाम क्या है, बुलिश हरामी। उसके बाद यहाँ पे बाइंग कंफर्म हुई इसकी, और बाय कंफर्म होने के बाद दोस्तों यहाँ से 499 से सीधा सीधा पाँच सौ दो रुपये, पाँच सौ तीन रुपये तक चला गया था। सेम बुलिश हरामी पैटर्न दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो बना हुआ है। अब ये बहुत ही बढ़िया बना हुआ था, इसके बाद तेजी आ गई और हो सकता है आने वाले ट्रेडिंग सेशन में ये तेजी आगे बरकरार रहे। तो आप इसे देखेंगे यार पाँच सौ पंद्रह रुपये चला गया आईटीसी, इतनी तेजी इसमें देखने को मिल गई। बट अगर पंद्रह मिनट का चार्ट अगर आपने फॉलो किया होता तो इसमें इसने पहले ही बाइंग दे दिया था। तो इस चीज़ को भी ना थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा और इसके अकॉर्डिंगली अगर आप ट्रेड बनाते हैं तो आपके रिजल्ट्स जो हैं वो बहुत ही बेहतरीन हो सकते हैं। तो इस वजह से आज हमने H D F C buy कराया था, बॉटम पे सिप्ला बाय कराया था, इसके साथ साथ हमने एक दो स्टॉक और भी रिकमेंड कराए थे, बट ज़्यादातर हमने क्या करा, प्रॉफिट से थोड़े बहुत रह गए थे, कोई पचास पैसे से रह गया, कोई एक रुपये से रह गया, बट फिर वो कॉस्ट टू कॉस्ट हमने एग्जिट करा दिया। फिर बाद में मोमेंटम थोड़ा कम देखने को मिला बाजार में, थोड़ी सी करेक्शन भी देखने को मिली। मैंने कहा मंडे को कुछ नहीं रखते, मंडे को फ्रेश काम करेंगे और नई शुरुआत करेंगे, देखेंगे कैसा रहता है हमारा नेक्स्ट वीक। और ये वाला वीक हमारा बहुत ही बढ़िया गया था, हमने मैक्सिमम कॉल स्टॉक ऑप्शंस में दी थी और हमारे ऑलमोस्ट अगर दस कॉल दिए तो नौ में हमारे टारगेट अचीव हुए हैं। दूसरी चीज़ दोस्तों यहाँ पे ये है कि भाई थोड़ा सा इंडेक्स में बच के रहो। काफ़ी लोगों के मैसेज आ रहे हैं यार इंडेक्स में कॉल नहीं दे रहे आप nifty banknifty में। यार अभी ना आज हमने एक कॉल दी थी nifty में, मैं आपको बता देता हूँ। nifty को बॉटम से पकड़ा था हमने और लग रहा था कि भाई वहाँ से तेजी आएगी और बिल्कुल बॉटम पे पकड़ा था हमने, बट हमने कॉस्ट टू कॉस्ट ही एग्जिट करा दिया। रीज़न उसका क्या था कि nifty में हमने सिर्फ तीस पॉइंट का एसएल रखा था, उसमें टारगेट भी तीस चालीस पॉइंट पचास पॉइंट का रखा था। nifty वहाँ से तीस चालीस पॉइंट बढ़ा, बट क्या प्रीमियम उस हिसाब से मूव नहीं हो रहे थे, और जैसे ही कॉस्ट पे आया तो प्रीमियम वहाँ से आठ आठ दस दस रुपये गिरने लगे जिस रेट पे लिया था। तो मेरे को ये लगा कि यार मेरे हिसाब से इंडेक्स पे ना छूना अभी थोड़ी बेवकूफ़ी है। होता क्या कि बाजार आपके फेवर में जाता है तो प्रीमियम उस हिसाब से बढ़ते नहीं है, और जैसे अगेंस्ट होता है तो बहुत ही तेज़ी से प्रीमियम टूटते हैं। और ये मैं एक्सपायरी वाले दिन की बात नहीं कर रहा, ये अगर हफ्ते में भी, एक हफ्ते बाद भी एक्सपायरी है तो भी ऐसा देखने को मिलता है। या तो कोशिश करिए कि आप वीकली एक्सपायरी पे काम करना छोड़ दीजिए, आप नेक्स्ट वीक के एक्सपायरी पे काम करें, थोड़ा प्रीमियम महंगा मिलेगा बट थीटा इतना जल्दी डिके नहीं होगा, प्रीमियम भी उस हिसाब से नहीं बढ़ेंगे बट थीटा भी उस, उस हिसाब से डिके नहीं होगा। बट अगर आप बिल्कुल करंट वीक के एक्सपायरी पे काम करते हैं तो थोड़ा सा भी बाजार आपके अगेंस्ट होता है, थोड़ा सा भी बाजार कंसोलिडेट होता है तो थीटा बहुत तेज़ी से गिरता है, और बाजार आपके फेवर में आता है तो उस हिसाब से डेल्टा काम नहीं कर रहा है, यानी कि उस हिसाब से प्रीमियम मूव नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बोलना चाहूँगा कि बहुत ज़्यादा कुछ अच्छा पैटर्न मिले, छोटे छोटे Stop Loss हो तो ही आप काम करिए इंडेक्स में, नहीं तो मेरे हिसाब से इंडेक्स को थोड़ा सा अवॉइड करेंगे तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। बीच बीच में इंडेक्स की कॉल्स देता हूँ, बट कोशिश मैं यही करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा कॉल आपको स्टॉक ऑप्शंस में दूँ, क्योंकि स्टॉक ऑप्शंस मूव करते हैं, स्टॉक्स मूव करते हैं, तो जिससे आपको अच्छे खासे बेनिफिट्स मिलते हैं। साथ साथ कहना चाहूँगा कि अगर आप ये सीखना चाहते हैं जो मैं Technical Analysis सिखा रहा हूँ, तो आप हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से हमारा Technical Analysis का कोर्स ज्वाइन करिए, जहाँ पे candlestick chart pattern indicator, Dow theory, Elliott theory, time frame का कॉम्बिनेशन, डिमांड सप्लाई, साइकोलॉजी सिखाया जाता है। और अगर आप डायरेक्टली हमसे कॉल टिप्स वगैरह लेना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली हमसे कॉल टिप्स भी ले सकते हैं। बूट कैंप आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको कमोडिटी की कॉल, स्टॉक ऑप्शंस की कॉल, साथ साथ ऑप्शन की स्ट्रेटजीज आपको मिलेगी, साथ साथ इक्विटी की कॉल्स भी आपको दी जाएगी, साथ साथ nifty banknifty की कॉल भी। तो आशा करूंगा आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को आप सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।